एक बार कैनेडा का एक आदमी था जो सर्दियों के महिने में थोड़ा नशे में था उसको लगा भगवान उससे बात कर रहे हैं, वो अपने गुटनों पर बैठ गया और बोला, आप कहां से बात कर रहे हैं? अगर आप उस तरह के काम करेंगे, आपका मजाक उड़ाय ही जाएगा आपका जज्ज्मेंट नहीं, किसी और का जज्ज्मेंट और आपको ये भी नहीं पता कि उनका जज्ज्मेंट है क्या सबसे पहली बात क्या उनके पास आपके बारे में राय बनाने का समय है भी? क्या उनकी आप में इतनी दिल्शस्पी है कि वो आपके बारे में राय या जज्ज्मिन बनाने में समय बरबाद करेंगे? लेकिन कोई व्यक्ति होगा जो कुछ कह सकता है अगर आप पूरी तरह से उल्टी दिशा में जा रहे हैं एक बार कैनेडा का एक आदमी था जो सर्दियों के महीने में थोड़ा नशे में था फिर उसने सोचा कि वो जमी हुई बरफ के नीचे मचली पकड़ने जाएगा तो वो गया और बरफ को काटना शुरू कर दिया तभी एक दहारती हुई आवाज आई इस बरफ के नीचे कोई मचली नहीं है वो खबरा गया उसे लगा भगवान बोल रहे है फिर उसने सोचा क्योंकि उसे कुछ दिखाई तो दिया नहीं फिर उसने सोचा शायद ये दारू की वज़े से होगा और फिर वो बरफ तोड़ने में जुट गया एक बार फिर वो दहारती हुई आवाज आई इस बरफ के नीचे कोई मचली नहीं है तब वो अपने घुटनों पर मैट गया और बुला भगवान क्या भगवान हैं आप कहां से बोल रहे हैं आवाज ने कहा मैं इस बरफ के मैदान का मैनेजर हूँ अगर आप इस तरह के काम करेंगे आपका मजाग उड़ाया ही जाएगा लेकिन जादा तर समय है दूसरे किसी के पास आपके बारे में सोचने का आपके बारे में रायबनाने का आपका मजाग उड़ाने का उनके पास टाइम नहीं है वो अपने ही जहमेलों में लगे हूए हैं न अगर उनको एक भी मिनट मिलता है तो वो वो आपको थोड़ी देख रहे हैं, वो आपको देख भी नहीं रहें आजकल तो आप परिशान मत होईए अगर आप थोड़े बहुत हसने लाइक दिखते हैं और लोग हसते हैं अगर वो हसते हैं तो क्या ये अच्छी बात नहीं है कि आप किसी के लिए खुशी की वज़़े बनते हैं मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप हर वक्त बेवकूफियां करते रहें पर कभी कबहर अपना खुद का मजाग बनाना बिलकुल मानवी है आप अगर हमेशा बिलकुल सही होते हैं तो ये कुछ दिक्कत की बात है इसका मतलब ये नहीं है कि आप सही हैं इसका मतलब है कि आप में कुछ गड़बड है मैं हमेशा सही हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि आपने सब जान लिया है इसका मतलब है कि आप में पका कुछ गड़बल है बस आप असे देख नहीं पा रहे हैं तब जाकर आप हसी की वज़ा बनते हैं अगर आप हसी की वज़ा बनने को राजी हूँ तब आप बहुत प्यारे बन जाएंगे बहुत सारे लोग आपसे प्यार करने लगेंगे क्योंकि आप बिवकूफ हैं सच में उन्हें लगेगा आप क्यूट हैं कोई क्या सोचता है उसकी परवाह मत कीजिए कोई क्या सोच रहा है वो उनकी प्रॉबलम है है न उनके मन में क्या चल रहा है ये उनकी प्रॉबलम है हाँ या नहीं क्या वो आपको आकर बता रहे हैं क्या आप पर हसी आती है इसका मतलब है कि वो बड़े काम के हैं मान लीजिए आप मचली पकड़ने के लिए बर्फ के मैदान में खुदाई कर रहे हैं और किसी ने आपको वो बता दिया तो ये बड़ा काम का सुझाव है है न उन्होंने आपको बताया नहीं और आपको पता नहीं कि उनके मन में क्या चल रहा है आप हर किसी का मन पढ़ने की कोशिश क्यूं करना चाहते हैं आपको इससे मतलब होना चाहिए कि आपके मन का गुण क्या है? दूसरे लोगों के मन के गुण और उसमें क्या है, इसके बारे में परेशान मत हो ये. ये सोचना बेकार है, मैं बता रहा हूँ. दूसरों के मन के खोजबीन करना, इसमें वाकई कोई काम की चीज नहीं है. अगर आपकी चिंता ये है कि आपके मन में क्या होना चाहिए, तब आपका जीवन बہतर होगा. अगर आप इसलिए परेशान हैं कि वो क्या सोच रहा है, वो क्या सोच रही होगी, आप पागल हो जाएंगे. क्योंकि आपको क्या पता क्या हो रहा, यह सब अंदाजे वाला काम है यह अंदाजे लगाने वाला काम आपको पागल कर देगा अगर आप इसे हर रोज करने लग जाएंगे है न तो अब से आप बस यह देखिए अगर आपको लगता है कि कोई काम हसी उड़वाएगा तो मत कीजे उसे अगर आपको लगता है कि कोई काम करने लायक है तो उसे कर लीजे, कोई फर्क नहीं पड़ता कोई सोच सकता है कि यह मजा किया है मैं ब्रह्मान में किसी भी चीज का मजाग उडा सकता हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे खिलाफ हूँ इस पर रोने की बजाए आईए इन सारी बेवकूफी भरी चीजों पर कम से कम हस लेते हैं और क्या किया जाए हां? ये एक चुनाओ है आप बहुत सारे आप दुनिया में बहुत सारी बेवकूफी भरी चीजें देखकर उन पर रो सकते हैं या फिर उन पर हस सकते हैं आपकी उनको ठीक करने की ख्शमता ऐसा नहीं है कि हम सब कुछ ठीक कर सकते हैं पर किसी चीज को ठीक करने की हमारी ख्षमता तब बहतर होती है जब हम हसने वाले मोड में होते हैं, ना कि रोने वाले मोड में, ऐसा ही है ना? तो आप परिशान मत होईए, कोई हसता है, तो आप उनके साथ मिलकर हस सकते हैं, आप फ्रेंड्स बनाएंगे, आप दोस्त बनाएंगे अगर आप प्रतिक्रिया देंगे, तो आप और जादा हसी के कारण बनेंगे पहले ही आप एक बेवकूफी कर चुके हैं, अगर आप ने उस पर प्रतिक्रिया की, तो आप हमेशा के लिए हसी के पात्र बनेंगे अगर आप उनके साथ मिलकर हसेंगे, तो वह आप जो गलत कर रहे हैं, उससे बाहर निकलने में आपकी मदद करेंगे संभव है, लेकिन फिर भी, जादातर लोग आपके बारे में नहीं सोच रहे हैं, आपको निराज करने के लिए सारी